बिना आलू उबाले ब्रेड पकोड़ा बनाने की भला इससे आसान रेसिपी और क्या हो सकती है। तो भाई चलिए आपको भी मैं ये नई रेसिपी दिखाती हूँ, बहुत पसंद आएगी। जिसके लिए मैंने यहाँ पर दो ब्रेड लिए हैं। ये मीडियम साइज़ के ब्रेड हैं, आप छोटे बड़े जिस भी तरीके के आपके पास ब्रेड हों वो आप ले सकते हैं। इनको हमें इस तरह से ऐसे कट कर लेना है जिससे कि हमें ये ट्रायंगल मिल जाएंगे। अगर बड़े साइज़ की ब्रेड है तो इनको बीच से और कट कर सकते हैं तो छोटे-छोटे ट्रायंगल मिल जाएंगे। अब हमने यहाँ पर कच्चे आलू लिए हैं जो कि दो हैं, और आलूओं को हमें क्या करना है कि इस तरीके से ग्रेट कर लेना है। तो एकदम बारीक वाले ग्रेटर का इस्तेमाल करते हुए हम इसे अच्छे से ग्रेट करेंगे। तो आप देख पा रहे होंगे इसके जो लच्छे हैं वो एकदम पतले पतले निकल रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा महीन वाला ग्रेटर ही आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पर ग्रेट करने के बाद आलू में काफ़ी सारा स्टार्च रहता है तो इसे हम दो से तीन बार साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे। पानी हटाने के बाद इसमें हम डालेंगे दो कटे हुए प्याज लच्छे में, साथ में हम डालेंगे बारीक कटी हुई अदरक, हरी मिर्ची और हरा धनिया, चिली फ्लेक्स ऑरिगेनो डाल देंगे, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे, काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और दो चुटकी की जितनी हींग डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया और थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाला है। इसमें हम ऐड करेंगे बेसन, तो ये लगभग आधा कप के जितना बेसन है। डाल करके सारी चीज़ों को पहले ऐसे ही मिक्स कर लेना है बिना पानी डाले, क्योंकि आलू को हमने जस्ट वॉश करके डाला है तो उसमें भी नमी रहती है। स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालना है और इस तरीके का ये मिश्रण हमें रेडी करना है। ध्यान रखें पतला बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो आप देख पा रहे होंगे बढ़िया सा हमारा ये जो बैटर है वो रेडी हो गया है। बस ये जो हमने ब्रेड कट की है उसके ऊपर इसे अच्छे से अप्लाई कर दीजिए, किनारों पे भी अच्छे से चिपका दीजिएगा। ये देखिए बढ़िया से लगा दीजिए। तो यहाँ पर आपको आलू बॉयल करके अलग से मसाला तैयार करो, ये सब करने की ज़रूरत नहीं होगी और आप ये ब्रेड पकौड़े मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। ये देखिए इसी तरीके से इसमें अच्छे से कोट करने के बाद इसे हम मीडियम गरम तेल में ऐसे डाल देंगे। एक बार में जितने आ जाते हैं उतने डाल दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर तीन डाले हैं और इसके बाद इनको हम मीडियम फ्लेम में ही अच्छे से सिकने देंगे जब तक कि इनका एक साइड से कलर जो है बढ़िया सा गोल्डन नहीं हो जाता। जैसे इसका कलर हल्का सा गोल्डन कलर का हो जाएगा हम इसे पलट देंगे और इन्हें हम फिर से अलटते पलटते हुए बढ़िया से गोल्डन क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ, शैलो फ्राई कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से कितने बढ़िया से फ्राई हो गए हैं और सच में ये खाने में बहुत टेस्टी है। और झटपट से आपको ब्रेड पकौड़े बनाने का मन हो रहा है तो भाई इस रेसिपी से आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सच में ये बहुत ही आसान है और टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा है।
बस टिश्यू पेपर में मैंने इसे निकाल लिया, फिर इसे सर्विंग प्लेट में ऐसे निकाल लेते हैं। अपनी पसंद की चटनी के साथ खाइए या टोमेटो केचप के साथ खाइए, आपको मज़ा आ जाएगा। अगर आपके घर में ब्रेड रखी है, अचानक से कोई गेस्ट आ जाता है तो फटाफट इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो कौन सी सिटी से देख रहे हैं कमेंट कीजिए।